Hi friends, तो आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि Mi phone में app drawer kaise चालू करें, Mi के फ़ोन में app drawer setting kaise karen विदाउट किसी एप्लीकेशन के। जी हाँ दोस्तों, आपको किसी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, बट मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपने Mi के फ़ोन में app drawer setting को चालू कर सकते हैं और इसका यूज कैसे करते हैं, क्यों करते हैं, ये सभी कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। सो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। और गाइस, अगर आपने अभी तक R A trick channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। तो Mi के फ़ोन में app drawer setting को ऑन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। इस तरीके से आपको सेटिंग को ओपन करना है। तो फाइनली यहाँ पर मैं सेटिंग को ओपन कर चुका हूँ। एंड सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारा, यहाँ पर काफ़ी सारा सेटिंग आपको दिखाई देगा। तो गाइज़ यहाँ पर आपको थोड़ा सा इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और नीचे आने पर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा होम स्क्रीन। तो अब यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर क्लिक कर देना है इस तरीके से। ओके दोस्तों, और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारा फिर से यहाँ पर सेटिंग देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा होम स्क्रीन। तो यहाँ पर आपको होम स्क्रीन वाले ऑप्शन पर इस तरीके से क्लिक कर देना। ओके गाइस, और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको रेगुलर पे टिक लगा होगा, यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके नीचे में यहाँ पर लिखा होगा विथ app drawer, यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना, ठीक है। इस तरीके से आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना। ओके गाइस, और ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर से ब्लू टिक लग जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं विथ app drawer, यहाँ पर ब्लू टिक लग चुका है। एंड ब्लू टिक लगने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करके इस तरीके से आपको यहाँ पर बैक करना है। ओके गाइस, इस तरीके से बैक करना है। और बैक करने के बाद Mi के फ़ोन में app drawer setting on करने से हमें ये फ़ायदा होगा, ये प्रॉफिट होगा कि जैसे यहाँ पर हमारे फ़ोन में बहुत सारा, काफ़ी सारा यहाँ पर एप्लीकेशन है, ठीक है दोस्तों। जैसे यहाँ पर हमें फ्री फायर को ढूंढना है तो यहाँ पर हम कितना सारा यहाँ पर स्लाइड करेंगे, उसके बाद यहाँ पर फ्री फायर मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन जब मैं इस सेटिंग को ऑन कर दूंगा उसके बाद हमें फ्री फायर को ढूंढना है तो सिंपल सा गाइज यहाँ पर हम नीचे से ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम फ्री फायर लिख देंगे इस तरीके से, तो यहाँ पर फ्री फायर आ जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं। अब मान के चलिए कि यहाँ पर हमें प्ले स्टोर को ढूंढना है तो यहाँ पर हम प्ले स्टोर सर्च करेंगे। तो जैसे ही हम प्ले स्टोर सर्च करेंगे उसके बाद पी से जितनी सारे रिलेटेड एप्लीकेशन होंगे वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी अपने रेडमी के फ़ोन में app drawer setting को यूज कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं और क्या है ये जान सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर एक नई वीडियो मिलते हैं नए ट्रिक के साथ। जब तक के लिए बाय।